नमस्कार दोस्तों क्रिकेट इंसाइट की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है IPL 2021 में 8 टीम्स किलिंगी या फिर 10 टीम्स इस क्यूब पर एक बड़ी खबर सामने आ रही है 2020 का सीजन खतब होने के बाद सब सोचे थे 2021 में दो नई टीम्स आएंगी मीडिय रिपोर्ट में खबर थी कि IPL 2021 10 टीम्स के साथ होगा हलागी अब एक बड़ी खबर सामने आ रही है तो कौन सी है वो बड़ी खबर बताएंगे आपको पूरी डिटेल बर अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना बिकॉर्स हम आपके लिए ऐसी वीडियोस डेगुलर लाते रहे हैं IPL में को आक्शन की बात करें तो वो यहाँ पर कंफम हो चुका है जैपुर में यह आक्शन होने वाला है और आपको जनवरी के एन पर यह आक्शन देखने को मिलेगा IPL 2021 की बात करें सो एपरिल के सेकंड वीक में आपको IPL 2021 देखने को मिलेगा क्योंकि इंग्लिन और इंडियोस यहाँ पर मार्च के एन्ड में खतम हो रही है अब बात करते हैं दो नई टीम की कि क्या वो यहाँ पर को 2021 में आने वाली है या फिर ने खबरों के मताबिक बेशिज़ाएंगे दो नई टीम को एड़ करने का फैसला टाल दिया है और IPL 2022 में दो नई टीम को एड़ करने का सोच विचार कर रही है यहीं यहाँ पर को लेटेस्स रिपोर्ट निकल कर आ रही है लेकिन इसका फाइनल डिसिज़न 24 तारिक को एज़िंटी मिटिंग में लिया जाएगा ओफिशल कन्फरमिशन आपको 24 तारिक को ही देखने को मिलेगा कि आईपियल 2021 में आठ टीम्स खेलेंगी या फिर दस टाइम ज़व इंडिया में चप एक रिपोर्ट के मताबिक 2021 में बीची साई आठ टीम्स उतारेगी बीची साई ने दो टीम्स को एड़ करने का आइड़िया फिलाल टाल दिया है इंसाइट स्पोर्ट्स में छब एक रिपोर्ट के मताबिक आईपियल 2021 में दो नई टीम्स को एड़ करने का समय बहुत कम बचा है खासकर मेगा आक्शन्स भी होना है जिसका मतलब यह है काम बहुत है और समय कम है और अगर आईपियल में दो नई टीम्स आएंगी तो वो 2022 में ही संबब हो रहा है स्टार स्पोर्ट्स के साथ आईपियल का कॉंट्रेक्ट 2021 में खतम हो रहा है और अगर 2021 में 10 टीम्स आ जाती है तो आई पेल के वैल्यू काफी जादा हो जाएगी जिससे 20 से एका लॉस हो सकता है सिपोर्ट्स के अनुसार अडानी ग्रूप और संजीव गोइंग का आई पेल की नई टीम्स करीदना चाहती है संजीव गोइंग का राई जीव पूने सूपर जाइंट की टीम के मालिक रह चुके है आपको बतादे अगर आई पेल में नई टीम्स आती है तो पहली टीम एहमदबाद की होगी और इसके पीछे रीजन साफ है वहाँ का स्टेडियम जो 10 वी टीम होगी वो पूने कानपुरिया लखनाओ की होने वाली है लेकिन अगर हम प्रैक्टिकल वे में देखें तो 2021 में दो नई टीम्स को लाना मुश्किल हो सकता है लिकोर्ज टाइम काफी कम बचा है और चीनी मिमारी के चलते ये सारी चीज़ों करना काफी मुश्किल होने वाला है तो 24 तारिक को आपको AGM की मीटिंग में ये डेसिजन भी फाइनल मिल जाएगा आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना मत बुलना और अगर आप हमारे चानल पर नए हो तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करना मत बुलना